जय हिंद। जैसे कि आप सभी को पता है कि पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को बताया कि आप भारत मनी फाइनेंस के साथ टाई अप करके IndusInd bank की बीसी कैसे ले सकते हैं, उसका यूज़र आईडी पासवर्ड कैसे मिलेगा और कैसे आप लॉगिन करेंगे। जिस दिन आपका IndusInd bank की बीसी पॉइंट का अनबोर्डिंग किया जाएगा उसी दिन आपको आईडी एंड पासवर्ड दे दिया जाएगा। उसी दिन अगर आप अपने आईडी पासवर्ड से लॉगिन करते हैं भारत मनी फाइनेंस में तो वहां पे आपको सिर्फ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, चार्जेस एंड फी। तो वो ऑप्शन आपको फर्स्ट दिन ही मिल जाता है। आपको बताया जाएगा कि सात दिन वेट कीजिए, आपको जितना भी IndusInd bank की सर्विसेज है वो सारा आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो आज मेरा सातवां दिन है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैंने लॉगिन वाला डैशबोर्ड खोल लिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि R D S P C S P का एक ऑप्शन दिख रहा है। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले आपको अपना यूज़र आईडी एंड पासवर्ड डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने अपना यूज़र एंड पासवर्ड डाल दिए हैं और यहाँ पे आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कुछ देर वेट करेंगे, यहाँ पे आपका जो है आधार ऑथेंटिकेट का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको आपका यहाँ पे आधार नंबर डाल देना है। आधार नंबर डालने के बाद आपको ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे आधार नंबर डालने के बाद सबसे पहले आपके पास जो भी डिवाइस है, मंत्रा हो, मार्फो हो, जो भी डिवाइस है वो आपको अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर से कनेक्ट कर लेना है। जैसे आप कनेक्ट कर देंगे, अब आपको यहाँ पे करना क्या है, ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। जैसे क्लिक करेंगे आपका मंत्रा डिवाइस यहाँ पे रेडी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, फिर से ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके मंत्रा डिवाइस में जो है लाइट जल जाएगा, फिंगर आपको लगा देना है। जैसे लगा देंगे यहाँ पे बायो ऑथेंटिकेट किया जाएगा। जैसे authenticate हो जाएगा तो आपके मोबाइल नंबर पे चार अंक का एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी यहाँ पे आपको डाल देना होगा।
Capture success.
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ओ टी पी आ चुका है। अब यहाँ पे आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। O T P verify successfully हो जाएगा। आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आप सक्सेसफुली अपने सी एस पी में लॉगिन हो जाएंगे। सो गाइस, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने फर्स्ट टाइम जब आपको लॉगिन करके दिखाया था तो यहाँ पे सिर्फ फी एंड चार्जेस का जो ऑप्शन है यही आपको एक ऑप्शन इसमें दिख रहा था। बट यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हैं कि टोटली इसमें अभी आप पंद्रह फीचर्स को देख सकते हैं। अब आपको इसमें जिस भी फीचर्स को खोलेंगे उसमें आपको दो तीन फीचर्स देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे हम आप लोग को शुरू से दिखा देते हैं कि यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहला जो है वो यहाँ पे डिपॉजिट का ऑप्शन दिया गया है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आधार नंबर, मोबाइल नंबर और जितना भी आपको पैसा जमा करना है उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और आपको यहाँ पे पैसा डिपॉजिट कर सकते हैं। यहाँ पे जो डिपॉजिट का ऑप्शन है वो सिर्फ आप IndusInd bank में ही डिपॉजिट कर सकते हैं, चाहे वो कहीं भी खुला हो। अगर आपके यहाँ आता है तो यहाँ से आप उनके बैंक अकाउंट में बैलेंस को डिपॉजिट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे विड्रॉल का ऑप्शन है, यानी कि कैश विड्रॉल। यहाँ से आप किसी भी बैंक का कैश विड्रॉ कर सकते हैं, चाहे वो स्टेट बैंक हो, सेंट्रल बैंक हो, पी एन बी बैंक हो, चाहे indusind bank हो। यहाँ पे Aadhaar number, mobile number, O T P, यहाँ पे आपको अमाउंट डाल देना है। उसके बाद जितना भी बैंक यहाँ पे है सारा यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आप सेलेक्ट करके उससे आप यहाँ पे कैश विड्रॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ बता सकते हैं कि यहाँ पे परचेस वाले ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएगा। आप अगर कुछ आपके दुकान में कोई चीज़ परचेस करता है या आप उसका बैलेंस विड्रॉ करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये आधार पे का एक ऑप्शन दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे फंड ट्रांसफ़र का ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे Aadhaar number, mobile number, amount, beneficiary का नाम, फिर से आपको आधार नंबर डाल देना है, री एंटर आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद उनके डायरेक्ट अकाउंट में फंड ट्रांसफ़र आप कर सकते हैं। साथ ही साथ बात कर लें यहाँ पे बैलेंस इंक्वायरी का, तो आप बैलेंस इंक्वायरी किसी भी बैंक अकाउंट का कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको सबसे पहला और सबसे बेस्ट जो मिल जाता है I am P S transfer, यानी कि आप किसी भी बैंक में यहाँ पे आप I am P S transfer कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा फीचर्स इसमें दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे रिपोर्ट का ऑप्शन देख सकते हैं, आप कैश विड्रॉ करेंगे, मिनी स्टेटमेंट चाहे बैलेंस इंक्वायरी, तो वो यहाँ पे आपको सारा ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे एक सबसे और बेहतरीन जो अपडेट है यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल अपडेट का है, यानी कि अगर आपके पास कोई भी indusind bank ओपनिंग करवाया है या भारत में कहीं भी करवाया है तो वो आपके यहाँ आके अपने बैंक अकाउंट में जो मोबाइल नंबर है उसको अपडेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आधार नंबर डालने के बाद बायो ऑथेंटिकेट करेंगे तो उनका सारा डिटेल आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप उनका जो है मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं। उसी तरीके से एड्रेस अपडेट कर सकते हैं, नाम अपडेट कर सकते हैं, डी ओ बी अपडेट कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आप नॉमिनी को भी यहाँ पे मॉडिफाई कर सकते हैं। जिनका भी आप indusind bank का अकाउंट है तो उनका यहाँ पे मॉडिफाई आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम आप लोगों को बता दें कि जिस रीज़न से आपने C S P लिया है यानी कि अकाउंट ओपनिंग के लिए, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा नॉन मेंबर अकाउंट ओपनिंग, यानी कि जो indusind bank में अभी तक अकाउंट नहीं खुलवाया है उनका अकाउंट यहाँ से आप खोल सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे नॉन मेंबर अकाउंट ओपनिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि नॉन मेंबर एस बी यानी कि saving account, non member S B F D यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे नॉन मेंबर एफ डी भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे नॉन मेंबर एस बी वाले अकाउंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से आप ज़ीरो लागत, ज़ीरो मेंटेनेंस से यहाँ पे आप ज़ीरो बैलेंस अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं। आप अपने C S P के माध्यम से सिर्फ सेविंग अकाउंट ही ओपनिंग कर सकते हैं। यहाँ पे करंट अकाउंट का ऑप्शन है, अगर आप करंट अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे काम नहीं करेगा। यहाँ से आप सिर्फ सेविंग अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से का ऑप्शन है। अगर एफ डी अकाउंट खोलना चाहते हैं तो यहाँ पे आप एफ डी अकाउंट भी खोल सकते हैं।
जिसमें आपको कुछ फिक्स डिपॉजिट करना होता है, वो यहाँ पे आप करके ओपनिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं फी और चार्जेस का तो आप लोगों को पता ही है। साथ ही साथ यहाँ पे आधार सीडिंग, यानी कि जिन भी लोगों का सरकारी पैसा मनरेगा हो चाहे वो सब्सिडी हो, डायरेक्ट अपने IndusInd bank में अगर लाना चाहते हैं तो यहाँ पे आधार सीडिंग का ऑप्शन है। आधार नंबर, बैंक बैंक में कौन सा बैंक है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको सबमिट वाले डाल के ऑथेंटिकेट कर देंगे तो उनका आधार सीडिंग हो जाएगा। उसके बाद उनका जो भी सरकारी लाभ रहेगा, सरकारी बेनिफिट रहेगा, डायरेक्ट उनके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। इसी को कहते हैं आधार सीडिंग, यानी कि आधार सीडिंग करने के बाद जो भी सरकारी लाभ है वो डायरेक्ट अपने आप बैंक अकाउंट में प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें अभी तक बहुत सारे सर्विसेज नहीं आया है, जैसे कि लोन फाइनेंस और भारत बिल पेमेंट, साथ ही साथ और भी बहुत सारे सर्विसेज हैं। वो अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे हम इस तरीके का वीडियो अपलोड करें तो आप सभी को नोटिफिकेशन मिल पाए। सो गाइस, ये वीडियोस आप लोगों को कैसा लगा आप हमें comment बॉक्स के द्वारा ज़रूर बताइएगा। इस वीडियोस को अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और भी इसी तरीके का इंफॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सो गाइस, मिलते हैं अगले वीडियोज़ में किसी और नए धमाकेदार वीडियो के साथ। जब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।